मनिया नगर में पूनम अपने पती रमेश के साथ आलो प्यास वाला समोसा वेचा करती थी शादी से पहले रमेश का काम बिल्कुल भी अच्छा नहीं चल रहा था लेकिन जब से पूनम उसकी जिन्दगी में आई थी उसकी किस्मत जमक गई थी तोकि अब आलो प्यास के समोसे का मसाला पूनम बनाया करती थी ऐसे ही एक दिन ठेले पर पूनम जब से तुम आई हो सच में मेरी तो किस्मत ही बदल गई है अरे कहां पहले मेरे ठेले पे एक परिंदा भी नहीं आता था और अब देखो लोगों को हमारी समोसे खाने के लिए लाइन में लगना पड़ता है जी मैं तो कुछ भी नहीं करती मैं तो बस आलू प्यास मिला के मसाला बना देती हूं हां बस वही तुम पता नहीं कैसे बना लेती हो मैं इतने समय से तुमारे जैसा मसाला नहीं बना पाया अरे कोई नहीं अब हम साथ हैं न और आज तो हमने अच्छी कमाई कर ली अब हम अपने घर की रसोई को सही करवा लेते हैं हाँ हाँ ठीक है मैं कल सुबह ही जाता हूँ और रसोई ठीक करने वाले को लेके आता हूँ रमेश सुबह होते ही गाउं में मजदूर तलाशनी के लिए निकल जाता है वह पूरे गाउं में घूमता है और खुद से कहता है अरे कहां मर गे गाउं के सारे मजदूर, भाई कोई नजर ही नहीं आ रहा है, अब और कितना चलूँ मैं, मैं तो ठक गया हूँ यार तबे उसकी नजर पेड के नीचे बैठी एक लड़की पर जाती है, जिसका नाम आशिका था, जो दिखने में बेहस सुन्दर थी, पर वहस जोर जोर से रो रही थी अरे, ये लड़की कौन है, अपने गाउं की तो नहीं लगती, और ये इतना रो क्यू रही है, एक बाज आके पूछता हूँ, क्या पता मैं उसकी मदद कर सकूँ तब ही रमेश उसकी पास जाता है और कहता है अरे मैडम, आप इतना रो क्यू रही है, क्या बात है, देखिए ऐसे रो ये मत देखिए, आप चूबी है, यहां से चले जाएए, मुझे एकेला रहने दीजी, भगवान ने मेरी किस्पत में रोना ही लिखा है देखिए, आपके साथ जो भी हुआ है, उसमें भगवान का कोई दोश नहीं है, अरे आप ऐसे हिम्मत मत आ रही है, आप मुझे बता सकती है, आपके साथ क्या हुआ है मैं अपने माबाब के साथ अच्छे से रह रही थी, लेकिन एक दुरगटना वश, मेरे माबाब इस दुनिया से चले गए, जिसके बाद मेरी भाई-भावी ने मुझे घर से निकाल दिया, अब मेरे पास न रहने को ठीकाना है, न खाने को खाना है देखिए, मुझे आपके लिए दिल से बुरा लगा है, आप जब तक चाहें, मेरे घर में रुख सकती है, मेरी वीवी बहुत अच्छी है, आप चलिए रमेश आशिका को अपने घर ले जाता है, और उनम को उसके बारे में सब कुछ बताता है उनम भी आशिका को रहने के लिए अपने घर में जगा दे देती है, न बैसे ही दोनों पती-पत्नी अपनी रोज मर्रा का आलो प्यास के समोसे का ठीला लगाते है गुजरते वक्त के साथ साथ आशिका और रमेश की नस्दी क्या धीरे-धीरे बढ़ने लगती है आशिका भी रमेश को पसंद करने लगती है और अब रमेश भी बीवारी का वहाना बना कर पूनम को अकेले समोसे वेचनी के लिए बेज देता है तभी आशिका उससे कहती है देखिये मैं बोलना तो नहीं चाहती है और मुझे पता है ये गलत है लेकिन मैं खुद को ये बोलने से और करने से रोग भी नहीं पा रही अरे आशिका बोलो क्या बात है मैं आपको पसंद करने लगी हूँ, मुझी पता है कि पूनम को ये अच्छा नहीं लगेगा देखो मैं भी तुम्हें पसंद करने लगा हूँ और तुम चिंता मत करो हम पूनम को अपने प्यार के बारे में नहीं बताएंगे, वो अराम से कमाती रहेगी मगर कभी अगर पूनम को पता चल गया तो आप तो मुझे छोड़ देंगे क्योंकि हमारा घर तो पूनम के आलू प्यास के मसाले की बज़ा से ही चल रहा है अगर वो नहीं बनाएगी तो हमारे समूसे कैसे बिकेंगे अरे आलू प्यास मसाला ही तो है वो तो तुम भी बना सकती हो उसमें क्या है कोई बड़ा काम थोड़ी है अब रमेश अपना जादा तरवग आशिका के साथ बिताता है और पूनम को अकेले समूसे बेचने के लिए भेज देता है ऐसे ही एक दिन ठेले पर उनम का मूँ बोला देवर गोरव आता है और कहता है अरे भावी क्या बात है आज कल भाईया नहीं आ रहे है आपके साथ समूसे बेचने क्या तब्यत खराब है क्या अरे नहीं नहीं देवर जी पता नहीं रोज सुबह उनकी तबियत खराब हो जाती है और वो आने से मना कर देते हैं भाबी अब एक प्रेड अपना स्पेशल वाला समोसा लगाई है हरी चटनी के साथ अहां अभी लगाती हूँ पुनम जल्दी से गर्मा गर्म समोसे गौरफ को देती है और गौरफ खा कर उनकी खुप तारिफ करता है और बोलता है आँ भाबी मज़ा आ गया ये आलू प्याज वाला समोसा खा के और हां भाबी हम सुने है कि आपके घर में इको लड़की आई है और मैं देख रहा हूँ भाबी जब से हूँ लड़की आई है भाईया आपके साथ आना बंद कर दिये कर भी हम उनको मार्केट में गूमते देखे देखो भाबी हम कोई आग नहीं लगा रहे लेकिन हमको जो लग रहा है वो बता रहे हैं बाकी आप ज़्यादा समझदार हो उनम गौरव की बाते सुनकर सोच में पढ़ जाती है और उसके आखों से आसु बहने लगते है में जल्दी से अपना ठेला गौरव को सौब घर जाती है जहां में देखती है कि रमेश आशिका को गले लगाए प्यार फर्मा रहा है में उन्हें देखकर बोलती है अरे शरहमानी चाहिए आपको अपनी पत्नी को दोका देते हुए अरे आपके लिए क्या नहीं किया मैंने आपने अज मेरा विश्वास तोड़ दिया इस कल की आई लड़की के चक्कर में वड़ी उमीद हाँ तुम कल की आई लड़की मुझसे ज़ादा अच्छी दिखती हो अरे तुम तो मेरे नाखुन के बराबर भी नहीं हो एक गाओं की गवार हो समोसी के मसाले के अलावा तुम्हें आता ही क्या है सही कह रही है आशिका अब मुझे तुम्हारी कोई जरूत नहीं है मैं अब आशिका को अपनी पत्नी मान चुका हूँ तुम मेरे गर से जा सकती हो समझाई अपने पती का ऐसा व्यवार देखकर पूनम का दिल तूट जाता है और वेह बैचारी और रोते हुए वहाँ से चली जाती है रमेश और आशिका उसकर हसने लगते है पूनम तर बदर की ठोकरे खाने लगती है तब ही उसका देवर गौरव उसे देखकर बूलता है अरे भाबी क्या हुआ तुमने अपनी ये आलत क्या बना रखी है तुमने सही कहा था रमेश जी और उस आशिका का चक्या चल रहा है उन दोनोंने मिलकर मुझे घर से निकाल दिया ए भगवान मैंने तिरा क्या बिगाड़ा जो तुने मुझे ऐसा पती दे दिया जिसने मुझे दोका देते हुए एक बार भी नहीं सोचा अब मैं क्या करूंगी कहा रहूंगी कहा जाओं ऐसे में तुम्हें में कुछ जाती हूँ अरे भावी आप संभालो कुछ को और आप ये मरने की बात मत करो आपको अपको अपने समान के लिए लड़ना चाहिए अरे आपके हाथ में मा नुपूर्णा का जादू है आपसे अच्छा आलू प्यास समोसा कोई नहीं बनाता आप मेरे साथ कल से रमेश के ठेले के सामने अपना ठेला लगाईए इसमें मैं आपकी पूरी मदद करूँगा तुम सही कह रहे हो गौरव पूर्णा गौरव के साथ मिलकर दुबारा से आलू प्यास समोसे का ठेला लगाने लगती है और वह भी रमेश के ठेले के बिलकुल सामने पूर्णा को अपने सामने दे रमेश और आशिका के तो दोदे ही उड़ जाते है पर हो ना गया था रमेश के समोसे के विगरी हो त तो पूर्णा की वज़ा से ही रही थी ना तो बस फिक पूर्णा के ठेले पर वापस से भीर लग जाती है तीरे धीरे अब ग्राकों के भीर बढ़ने लगती है अरे पूर्णा बहन कहां थी आप आपके आलूपया समोसे कितने मिस कर रहे थे हम वो रमेश के समोसे में तो बिल्कुल भी स्वाद नहीं है अब जल्दी से चार प्लेट समोसे लगाओ जी शुक्रिया भाई साहब मैं अभी लगाती हूं कौरब ने पूर्णा को प्या समोसे वाली के नाम से एक छोटी सी स्टॉल लगा दी थी वही रमेश के ठेले बर और मकी के अलावा कोई नहीं था तबही आशिकां उससे कहती है अःत तुमकी सी स्टॉल नहीं हो अरे हाँ चली जाओ एक तरफ गौरव और पूनम पूरे गाउ में मश्यूर हो जाते हैं उनका आलू प्यास का समोसा जगा जगा फेमस होता है गौरव और पूनम एक अच्छा सा घर लेकर रहने लगते हैं वहीं दूसरी तरफ रमेश को गुजारा करने के लिए भी अपने समोसे का ठेला और घर दोरू बेचना पड़ता है और रहे खुद से कहता है अब रमेश को जिंदगी भर अफसोस में रहना पड़ता है तो दोस्तों कैसे लगी आपको हमारी यालू प्यास समोसे वाली कहानी हमें कमेंट करके बताएं